सो हेलो एवरीवन, अभी तक हमने जो लास्ट वीडियो में से देखा था ना, वो हमने देखा था हमारा रिजर्वायर डिलीवरेबिलिटी। रिजर्वायर डिलीवरेबिलिटी हमने पूरा ख़त्म किया था। रिजर्वायर डिलीवरेबिलिटी क्या होता है? मेरा रिजर्वायर से मैक्सिमम एफिशिएंसी से किसमें ऑयल लेके आना, मेरा Wellbore में। ये मेरा रिजर्वायर डिलीवरेबिलिटी रहता है। इसमें मैंने देखी transient, pseudo steady state and steady state. Basically मेरी प्रोडक्टिविटी इंडेक्स के लिए कौन सी इक्वेशन रहती है? सूडो स्टेडी स्टेट। मैं ट्रांजिएंट में मेजर नहीं करता प्रोडक्टिविटी इंडेक्स, वो हमने देखा था क्यों मेजर नहीं करते, किस लिए मेजर नहीं करते। उसके बाद मैंने आईपीआर देखा था, IPR for one phase, IPR for two phase and IPR partial two phase. उसके बाद फेटकोविच आ गया था, Fetkovich for one phase, Fetkovich for two phase, partial two phase. यही चीज़ें देखी थी मैंने, इन्हीं को डिटेल में पढ़ा था, ठीक है। अब पढ़ते हैं हम क्या, हमारा Wellbore परफॉर्मेंस। रिजर्वायर डिलीवरेबिलिटी क्या हो गया, मेरा रिजर्वायर प्रेशर से पी आर से पी डब्ल्यू एफ यहाँ तक लेके आना, ठीक है। अब पी डब्ल्यू एफ से मेरे को क्या करना है, ऊपर सरफेस तक लिफ्ट करना है, ऊपर सरफेस तक लिफ्ट करना है। इसको मैं बोलता हूँ Wellbore परफॉर्मेंस, यानी मेरा Wellbore कितना अच्छा परफॉर्म कर रहा है, इसको मैं बोलता हूँ Wellbore परफॉर्मेंस, ठीक है। अब देखो इसमें जो रहता है ना मेरा, ये ना रिजर्वायर डिलीवरेबिलिटी से ना थोड़ा कॉन्ट्राडिक्ट करता है, रिजर्वायर डिलीवरेबिलिटी से थोड़ा कॉन्ट्राडिक्ट करता है Wellbore परफॉर्मेंस। हमने रिजर्वायर डिलीवरेबिलिटी में क्या पढ़ा था, अगर मेरा पी डब्ल्यू एफ जीरो होगा तो मेरा क्यू मैक्स आएगा, यानी मैक्सिमम फ्लो रेट आएगा कहाँ, Wellbore के अंदर। यानी मैं पी डब्ल्यू एफ जितना कम हो सके उतना कम रखूं ताकि ये मेरा ज़्यादा हो और मेरा मैक्सिमम फ्लो रेट यहाँ पे कितना आ जाए, क्यू मैक्स, क्यू मैक्स आ जाए मेरा Wellbore. ये मेरा रिजर्वायर डिलीवरेबिलिटी बोलता है कि मेरा पी डब्ल्यू एफ जितना कम हो उतना अच्छा है। क्या बोलता है रिजर्वायर डिलीवरेबिलिटी। Wellbore परफॉर्मेंस मेरा क्या बोलता है, मेरा पी डब्ल्यू एफ जितना ज़्यादा हो, जितना ज़्यादा हो इन द सेंस, अगर मेरा पी डब्ल्यू एफ ज़्यादा होगा ना तो यहाँ से मेरा प्रेशर मिलेगा और ये प्रेशर इसको क्या करेगा, फ्लूइड को ऊपर लिफ्ट करेगा, ठीक है। तो Wellbore परफॉर्मेंस के लिए क्या बोलता है कि मेरा पी डब्ल्यू एफ जितना ज़्यादा हो उतना ज़्यादा मेरे को ऊपर क्या मिलेगा, ऑयल मिलेगा, ऊपर सरफेस पे डिलीवर होगा। तो ये दोनों चैप्टर इन चीज़ों में कंट्राडिक्ट करते हैं। तो प्रोडक्शन इंजीनियर का काम क्या रहता है, इस पी डब्ल्यू एफ को ना एक टर्म आता है ऑप्टिमाइज़ करना, ऑप्टिमाइज़ करना पी डब्ल्यू एफ को, यानी ना ज़्यादा कम करना ना ज़्यादा ज़्यादा करना, मेरे को ऐसे ऑप्टिमाइज़ रखना है कि मेरा ना पी डब्ल्यू एफ ऑप्टिमाइज़ हो जाए और मेरे को फ्लो रेट एक पॉइंट पे मैक्स ऊपर क्या मिल जाए, ऊपर मैक्स फ्लो रेट मिले, मेरे को मैक्सिमम प्रोडक्शन मिले, ठीक है। तो प्रोडक्शन इंजीनियर का काम Wellbore परफॉर्मेंस में पी डब्ल्यू एफ को ऑप्टिमाइज़ करना रहता है, ठीक है। मेन चीज़ ये हो गया मेरा कॉन्ट्राडिक्ट कैसे होता है। अब रही बात नोटेशंस की, नोटेशंस हम क्या क्या यूज़ करने वाले हैं। एक बच्चे का डाउट आया अभी कि आर डब्ल्यू क्या होता है, तो आर डब्ल्यू होता है मेरा Wellbore का रेडियस, ठीक है, मेरा जो Wellbore का रेडियस होता है उसको मैं आर डब्ल्यू बोलता हूँ। ये मेरा ट्यूबिंग का रेडियस था, ये मेरा डी है, डायमीटर डी। एक बच्चे का डाउट आया आर डब्ल्यू क्या होता है सर, आपने डायरेक्ट लिख दिया, ये रेडियस ऑफ Wellbore होता है, यानी कि यहाँ से यहाँ तक जितना मैं प्रोडक्शन ले रहा हूँ मेरे रेडियस ऑफ Wellbore. और एक और मेरे को डाउट आया कि एस क्या होता है सर, कि एस क्या होता है। एस मेरा होता है स्किन, स्किन होता है जो मेरा डैमेज लेता है, स्किन का होता है डैमेज इन वेल। ये मैंने क्यों नहीं पढ़ाया वहाँ पे अच्छे से, क्योंकि इस पे एक पूरा अच्छे से एक चैप्टर है, स्किन का पूरा चैप्टर है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। गेट इसमें हर साल पूछता है क्या क्या है। मैंने बोला है ना ट्रांजिएंट इक्वेशन दे दी थी, स्किन पूछा था, गेट स्किन में पूछता है, बहुत क्वेश्चन पूछता है। इसका पूरा चैप्टर है, ये पढ़ेंगे हम आर्टिफिशियल लिफ्ट के बाद। या स्किन को मैं थोड़ा क्लियर कर देता हूँ बेसिक डेफिनेशन वगैरह, क्योंकि स्किन अगर मेरा आगे भी आता है तो बच्चों में डाउट ना रहे। ठीक है, अभी एक सेकंड Wellbore परफॉर्मेंस को होल्ड रखते हैं। स्किन की बात चली है तो स्किन को क्लियर कर देता हूँ मैं थोड़ा सा इसकी डेफिनेशन। तो स्किन क्या होता है? Skin is the measure of wellbore damage. ठीक है, मेरा Wellbore डैमेज कैसे होता है? मेरा Wellbore डैमेज होता है, मान लो मैंने मड से ड्रिल करा था ड्रिलिंग के टाइम पे, तो मड इन्वेजन हुआ था, तो किसी टाइम तक, किसी रेडियस तक, मेरा सेंटर से किसी रेडियस तक मेरा Wellbore क्या हो गया, डैमेज हो गया। डैमेज इन द सेंस, अगर मेरे रिजर्वायर में किसी में भी मेरे उसकी प्रॉपर्टी चेंज होती है, पोरोसिटी या कुछ भी प्रॉपर्टी चेंज होती है, उसके ग्रेन साइज मतलब वेटेबिलिटी वगैरह कुछ भी चेंज होता है, परमेबिलिटी बेसिकली चेंज होती है, परमेबिलिटी क्या होती है मेरी, डिक्रीज होती है, तो उसको मैं बोलता हूँ मेरा स्किन। किसकी वजह से होती है? जब मैं ड्रिलिंग करता हूँ ना तो मेरा मड क्या करता चला जाता है, डैमेज करता चला जाता है Wellbore को। ठीक है, तो मेरी परमेबिलिटी क्या हो जाती है, कम। इसी परमेबिलिटी का खेल रहता है, इसको मैं बोलता हूँ मेरी डैमेज परमेबिलिटी हो गई, यानी कि मेरा Wellbore क्या हो गया, डैमेज हो गया। और उसको हम मेजर करते हैं। मेजर कैसे करते हैं? हॉकिंस फॉर्मूला रहता है, इसकी भी डेरिवेशन आएगी, इसकी डेरिवेशन आएगी इसी के चैप्टर में। ये मेरा हॉकिंस फॉर्मूला रहता है, ये मेरा हॉकिंस फॉर्मूला रहता है K upon K S minus one L N R S upon R W. ठीक है, इसकी डेरिवेशन आएगी। तो ये मेरा रहता है स्किन का मेजर, भाई मेरा कितने रेडियस तक स्किन था, कितने रेडियस का मेरा Wellbore है, S is equal to K upon K S minus one.
इसको मैं क्या बोलता हूँ, इसको मैं बोलता हूँ मेरा क्या है ये हॉकिंस फॉर्मूला। इसकी डेरिवेशन रहती है, डेरिवेशन हम स्किन वाले पार्ट में ही करेंगे। अब अगर मेरी स्किन आ जाती है ना तो स्किन को मैं क्या करता हूँ, ठीक करता हूँ। मान लो मेरी परमेबिलिटी गिर गई तो मैं इसको इंक्रीज़ करने की कोशिश करता हूँ। वो मैं कैसे करता हूँ, मेरे वेल स्टिमुलेशंस होते हैं एसिडाइजेशन एंड हाइड्रोफ्रैक, उनसे मैं वो क्या करने की कोशिश करता हूँ, मैं अपनी परमेबिलिटी एसिडाइजेशन एंड एच एफ, इनसे मैं क्या करने की कोशिश करता हूँ, मैं किसी तरह परमेबिलिटी अपनी इंक्रीज, जो कि मेरी डैमेज हो गई है किसी कारणवश, उसको इंक्रीज़ करने की कोशिश करता हूँ। क्या मेरी ड्रिलिंग के टाइम पे ही होती है मड, मड से डैमेज? नहीं, अगर मैंने कुछ इंजेक्ट कर दिया ना और उसमें कुछ मेरा गलत चला गया, तब भी वो मेरे क्या कर देगी, परमेबिलिटी को डैमेज कर देगी। कुछ पार्टिकल चला गया, फॉरेन पार्टिकल, वो वेल फॉर्मेशन होती है ना जो मेरी फॉर्मेशन, उस फॉर्मेशन को क्या कर देगी, डैमेज कर देगी। तो बस यही होता है स्किन। अब आगे स्किन अगर बोलूँ तो कंफ्यूज मत होना, सिंपल यही मेरा मेन होता है। इसकी डिटेलिंग हम करेंगे किसमें, स्किन वाले चैप्टर में, ठीक है। ये थोड़ा जो डाउट आ रहा था वो बताया मैंने। एक और डाउट आया था वो हम बात थोड़ा बाद में देखेंगे। एक और डाउट आया था बच्चे का, पहले यही देख लेते हैं Wellbore परफॉर्मेंस। तो मैंने देखा मेरा कॉन्ट्राडिक्ट करता था पी डब्ल्यू एफ क्या, किससे, रिजर्वायर डिलीवरेबिलिटी से, और Wellbore परफॉर्मेंस में मेरे को क्या चाहिए होता है, हाई चाहिए होता है, ताकि मेरा ये यहाँ से यहाँ क्या हो सके, आसानी से लिफ्ट हो सके। इसकी नोटेशंस देखते हैं। मेरा ट्यूबिंग का डायमीटर डी, यहाँ पे ट्यूबिंग का डायमीटर डी, और Wellbore परफॉर्मेंस किस पे डिपेंड करता है, Wellbore परफॉर्मेंस डिपेंड करता है मेरा जो सा फ्लूइड आ रहा है यहाँ पे, मेरा क्या आ रहा है, कोई फ्लूइड आ रहा है ना अगर फॉर्मेशन के अंदर फ्लूइड, तो उसकी properties, diameter of tubing, fluid properties, fluid properties in the sense वो वन फेज है या टू फेज है, ऑयल ऑयल है या ऑयल प्लस गैस है, इस पे डिपेंड करता है। तीसरा मेरा फ्लो रिजाइम्स, फ्लो रिजाइम्स कैसे हो रहे हैं, मेरी एनर्जी कैसे, फ्लो रिजाइम्स ये वाले फ्लो रिजाइम्स अलग रहते हैं। हमने रिजर्वायर में जो रिजर्वायर डिलीवरेबिलिटी में पढ़े थे वो transient, pseudo steady state and steady state, ये मेरे अलग टाइप के रहते हैं। ये मेरे Wellbore के अंदर रहते हैं। Wellbore के अंदर जैसे जैसे मेरी गैस निकलती रहती है उस हिसाब से मेरे फ्लो रिजाइम्स रहते हैं। फॉर एग्जांपल बबल फ्लो ऐसे करके, ये मैं फ्लो रिजाइम में बताऊंगा, अभी कंफ्यूज नहीं करूँगा। बस ये सोच लो कि मेरे थोड़े अलग होते हैं रिजर्वायर वाले से। रिजर्वायर में मेरा ट्रांजिएंट वगैरह होता था, ये Wellbore के होते हैं। तो मेरा फ्लूइड प्रॉपर्टीज़, फ्लो रिजाइम्स और किस पे, और एनर्जी, बस इन्हीं पे ये मेन चीज़ें है थोड़ी जिन पे मेरा डिपेंड करता है। ओके, इतना क्लियर। अब हम इस चैप्टर में क्या पढ़ेंगे, Wellbore परफॉर्मेंस में हम पढ़ेंगे क्या। Wellbore परफॉर्मेंस को हम बेसिकली इन नामों से भी जानते हैं, किससे, वर्टिकल लिफ्ट परफॉर्मेंस जो कि ज़्यादातर बोला जाता है V L P, V L P भाई वी एल पी हमें करता है, और tubing performance relationship T P R. Vertical lift performance यानी कि वर्टिकली मेरे को लिफ्ट करना है उसकी परफॉर्मेंस, या ट्यूबिंग परफॉर्मेंस रिलेशनशिप, ये जो ट्यूबिंग लगी हुई है इसकी परफॉर्मेंस कैसी है, वो मेरा ट्यूबिंग परफॉर्मेंस रिलेशनशिप होगा। इतना क्लियर? हम्म, तो टीपीआर गेट में हर साल इसका रहता है दो से पाँच मार्क्स का मान के चल लो आप, टू से फाइव मार्क्स मेरा रहता ही रहता है वीएलपी से। कैसे रहता है वो हम देखेंगे आगे। इस वे हम वीएलपी में क्या कर, Wellbore परफॉर्मेंस या वीएलपी में हम मेनली क्या कवर करेंगे। सबसे पहले हम शुरू करेंगे अपनी एनर्जी बैलेंस से। इसमें मेनली मेरा एक फ्रिक्शन फैक्टर करके रहता है, उसको अच्छे से पढ़ेंगे। और दूसरा मेरा क्या रहता है, पॉइजली इक्वेशन। पॉइजली, पॉइजली इक्वेशन के पॉइजली के स्पेलिंग देख लेना, <laughs> स्पेलिंग गलत भी हो सकते हैं यहाँ लिखे हुए। पॉइजली इक्वेशन, इस पे मेरा किस किस में 18 और 19 गेट में दोनों साल कंसेक्यूटिव क्या आया था, एक क्वेश्चन आया था दोनों साल कंसेक्यूटिवली इस पॉइजली इक्वेशन पर। इसके बाद हम अपना वीएलपी कंस्ट्रक्ट करना सीखेंगे, और वीएलपी कंस्ट्रक्ट करने के बाद हम देखेंगे हमारा नोडल एनालिसिस। नोडल एनालिसिस पे भी मेरा क्या आए थे, क्वेश्चंस आए थे, गेट 18 में आया था। ठीक है, बेसिकली मेरा यही है क्या सिलेबस इसका Wellbore परफॉर्मेंस का। इनके सब पार्ट्स रहेंगे वो हम आगे ही देखेंगे।
और बस यही था मेरा Wellbore परफॉर्मेंस का इंट्रोडक्शन। अब हम देखेंगे सबसे पहले मेरी energy balance. Energy balance in the sense यहाँ से यहाँ तक मेरा क्या क्या लॉस होता है, एनर्जी लॉस होता है, ठीक है। कौन सा कौन सा एनर्जी लॉस होता है। बर्नौलीज टाइप इक्वेशन है, हमने इलेवेंथ क्लास वगैरह में या फर्स्ट ईयर में पढ़ी थी बर्नौलीज इक्वेशन, उस टाइप की इक्वेशन बनेगी। बस उसमें एक टर्म एक्स्ट्रा आता है फ्रिक्शन फैक्टर, वो देखेंगे हम फ्रिक्शन फैक्टर कैसे आता है, ठीक है। बर्नौलीज इक्वेशन टाइप पढ़ी थी फ्रिक्शन फैक्टर। बस यही थी मेरी Wellbore परफॉर्मेंस की इंट्रोडक्शन, ठीक है। अब हम कंटिन्यू करते हैं हमारे एनर्जी बैलेंस से।